Hello guys, welcome to my Android tutorial series, जिस सीरीज में हम देख रहे हैं स्टेप बाय स्टेप कि एंड्रॉयड एप्लीकेशंस को हम डेवलप कैसे करते हैं और उसको पूरा बनाने से लेके प्ले स्टोर तक कैसे डालते हैं। तो आज की इस वीडियो में गाइस बात करने वाला हूं मैं अलर्ट डायलॉग्स के बारे में, है ना। तो अलर्ट डायलॉग्स क्या होते हैं, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि अलर्ट्स क्या होते हैं। जब भी अपने एप्लीकेशन के अंदर यूज़र कुछ भी एक्टिविटी परफॉर्म करता है तो उसको हम नोटिफाई करते हैं अलर्ट्स के माध्यम से। बेसिकली एक नोटिफिकेशन टाइप की चीज़ होती है, है ना। और अलर्ट्स में भी सबसे बढ़िया किस्म का जो अलर्ट है वो है डायलॉग अलर्ट्स, जिसको एंड्रॉयड के अंदर एक क्लास दे रखा है Alert Dialog, उसके थ्रू हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, एंड्रॉयड के ऑफिशियल ट्यूटोरियल पे चलते हैं और उन्होंने कैसे डायलॉग्स के बारे में बता रखा है वो देखते हैं। जैसे इन्होंने दिया है कि स्मॉल विंडो है जो कि यूज़र को एक डिसीजन के बारे में, जैसे यूज़र को कुछ करना है, वह हाँ करेगा ना करेगा या क्या करेगा वो यूज़र डिसाइड करेगा, आपको डायलॉग्स बताने हैं। तो ये कुछ इस टाइप के डायलॉग्स होते हैं, है ना, ये सब हम बना सकते हैं उसके अंदर। तो अब इसका डायलॉग क्लास जो है उसके अंदर दो तीन टाइप के हैं मेजर डायलॉग, जिसमें से सबसे ऊपर है हमारे पास Alert Dialog, ठीक है, और उसके बाद डेट पिकर डायलॉग और टाइम पिकर। तो इन दोनों को तो आप समझ गए होंगे कि डेट पिकर है, it means वो डेट को पिक करेगा, यानी कि कैलेंडर टाइप की चीज खुलेगी, और टाइम पिकर जो है वो टाइम पिक करने में काम आएगा, यानी कि टाइम वाइम का कुछ उसके अंदर सेट कर सकते हो। हम लोग एक बेसिक Alert Dialog बनाएंगे। देखो डायलॉग में जनरली दो बटन होते हैं, पॉजिटिव बटन या फिर नेगेटिव बटन। जैसे कोई फाइल को आपको डिलीट करना है, ये आप अज्यूम करके चलो, तो वहां पे दो बटन आते हैं, यस और नो। अगर आप नो करते हो तो डिलीट नहीं होगा, और यस करने पे डिलीट वाला आपको कॉल कर देना है फंक्शन। तो डायलॉग्स कुछ इस तरह से काम करते हैं। अब इसको डायलॉग कैसे बनाते हैं वो एक बार देखते हैं। सबसे पहले एक डायलॉग बिल्डर का वो है हम, हमारे पास class alert dialog dot builder से इसको हम रेफर करेंगे, ठीक है, जिसमें हम एक्टिविटी पास करेंगे और पॉजिटिव बटन, नेगेटिव बटन और उसका मैसेज देते हैं। तो आइए हम अपने Android Studio में वापस चलते हैं और यहाँ पे हम एक डायलॉग बनाएंगे, ठीक है। अब डायलॉग बना तो लेंगे हम लोग, पर इसको दिखाएंगे कैसे? तो एक बटन बनाते हैं, उस बटन के क्लिक पे हम इसके डायलॉग्स को डिस्प्ले करेंगे, ठीक है। तो ये जो टेक्स्ट व्यू है इसको मैं थोड़ा सा अलग कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं बना लेता हूँ बटन। ये सिंपल मैंने प्रोजेक्ट है, ये हम लोग जावा में काम कर रहे हैं गाइस। तो अगर आप किसी दूसरे लैंग्वेज जैसे कि कोटलिन में कर रहे हो तो, तो भी आप समझ सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं कि नहीं समझ सकते हो आप, ठीक है। ये हमारे पास एक बटन क्रिएट हो गया, ठीक है, और इसको एक आईडी दे देता हूँ, इसका नाम है बटन, ठीक है, और इसका टेक्स्ट लिख देता हूँ मैं, इसका टेक्स्ट में डाल देता हूँ शो मी द डायलॉग, ठीक है।
Show me the dialog, dialog D I A L O G. ठीक है गाइस, जैसा कि आप देख रहे हो कि ये इस टाइप के कुछ डिजाइन हो गया, ठीक है। अ, इसको मैं थोड़ा क्लोज कर लेता हूँ, ठीक है। अब आते हैं हम जावा में। जावा में एक काम करेंगे, इस बटन को हम रेफर कर लेते हैं, बटन बटन इक्वल टू, इसको फाइंड कर लेते हैं, माई बटन करके हमने दिया था आई थिंक, क्या बटन था, अच्छा सीधा बटन है, चलो इसको माई बटन लिख देता हूँ, कुछ भी दे सकते हो आप इसकी आईडी, ठीक है। अच्छा यहाँ पे भी दे रखा है, इसको मैं लीनियर लेआउट कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ ओरिएंटेशन जो है वर्टिकल कर देता हूँ, ठीक है। हमारे पास बटन रेडी है, इस बटन को हमने यहाँ पे रेफर कर लिया, ठीक है। इस एरर को इग्नोर करो गाइस, Android Studio का बग है, ये सही भी रहता है, जैसे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आ भी रहा है ये, ठीक है, लेकिन ये फिर भी ये इस टाइप का थोड़ा सा रेड लाइन देता है नीचे, ठीक है। चलो कोई बात नहीं। अब आते हैं हमारे हम बटन में। अब हम बटन पे ही क्लिक लिसनर लगाएंगे जिसके थ्रू डायलॉग बनेगा हमारा। तो सबसे पहले हम एक डायलॉग बना लेते हैं, ठीक है। तो एक फंक्शन बनाते हैं शो डायलॉग, ठीक है, इस ये फंक्शन बना रहे हैं हम लोग। और डायलॉग देखो गाइज कैसे बनता है, ये हमारे एंड्रॉयड का ऑफिशियल ट्यूटोरियल है। तो basically alert dialog dot builder और बिल्डर की क्लास रहती है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे कर लो, आप डायरेक्ट कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो, alert dialog dot builder, capital में बिल्डर, बिल्डर, और इसको बिल्डर ही लिख देता हूँ मैं। वापस से आपको यहाँ पे इनिशियलाइज करना पड़ेगा, ठीक है। तो new alert dialog dot builder, और इसमें आपको दिस पास करना है, मतलब कौन से कॉन्टेक्स्ट में इसकी बात हो रही है। तो अभी करंट एक्टिविटी के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। आप यहाँ पे गेट एक्टिविटी भी लिख सकते हो, जैसे कि इन्होंने लिखा है, मैंने सिंपल वहां पे दिस करा है, ठीक है। अब उस डायलॉग में दिखेगा क्या, मैसेज क्या रहेगा। जैसे अगर आप इस डायलॉग की बात करो तो इसके अंदर लिखा हुआ you will lose all photos and media, ठीक है। तो यहाँ पर लिखता हूँ builder dot set title all files will be deleted, ठीक है। ये मैंने मैसेज कर दिया। अब देखो जब भी डायलॉग बनता है तो उसके अंदर बटन देना एक कॉमन पैटर्न है, बटन देना ही चाहिए ताकि यस और नो का पता चले, ठीक है। नहीं भी बटन दोगे फिर भी ये दिखेगा, पर बटन हम दे देते हैं, ठीक है। तो इसमें पॉजिटिव बटन दे देता हूं मैं, ठीक है।
ओके, यहाँ पे दे देता हूँ मैं ओके, ठीक है, और इसमें मैं दे देता हूँ लिसनर, ठीक है। अब ये क्या होगा उस पर क्लिक करने पे, तो फिलहाल तो कुछ भी नहीं देता हूँ मैं इसके अंदर, ठीक है। अब इस बिल्डर को कुछ करना नहीं है, ये हमारा डायलॉग बन गया है, अब इसको शो करवा देना है बस इस बिल्डर को, बिल्डर डॉट शो, तो ये डायलॉग शो हो जाएगा, ठीक है। और ये इस फंक्शन के अंदर है, तो एक काम करता हूँ, इस बटन के क्लिक पे इस फंक्शन को कॉल करवा देता हूँ। गाइस जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है और वीडियो को नहीं लाइक करा है, प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ करना। और अगर आपको Android Studio से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आपको कोड करने में, या आपको Android Studio सीखना है, तो ज़रूर कमेंट करके बताना, ताकि मैं नई नई वीडियो लाता रहूँ। अब मैं यहाँ पे नया लिसनर बना रहा हूँ, ठीक है। बटन पे लिसनर लगा दिया मैंने और शो डायलॉग वाला ये वाला पूरा कोड उठ के यहाँ आ जाएगा बाय डिफॉल्ट। अब मैं इसको एक बार रन कर लेता हूँ। अब वो देख रहे हो ऊपर एरर एरर आ रहा है, ठीक है, लेकिन मैं रन करूंगा, रन हो जाएगा ये। सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे टर्मिनेट नहीं करा मैंने, देखो देखो देखो, वापस रन करते हैं। ये ये टर्मिनेशन भूल गया मैं। नोड जेएस में गाइस काम करता हूँ, इसके चक्कर में टर्मिनेशन भूल जाता हूँ मैं। जावास्क्रिप्ट में जरूरत नहीं है टर्मिनेट करना। हाँ, तो ये हमारा बटन कनेक्ट कर गया है। अब गाइज हमारा अगर कोड सही रहेगा तो इसके अंदर से डायलॉग दिखेगा, Alert dialog वो भी। तो क्लिक करूँ क्या, वन टू थ्री, ये देखो guys, all files will be deleted. Suppose इसका नाम रहता है डिलीट बटन, तो आपने अपने एंड्रॉयड फोन्स में देखा होगा, बहुत सारे एप्लीकेशन में देखा होगा कि जैसे ही यहाँ पे क्लिक करते हैं हम लोग कोई भी चीज़ डिलीट करने के लिए, चाहे मैसेज सेंड करने के लिए, चाहे कोई भी एक्शन होने वाला रहता है, तो वहाँ पे डायलॉग दिखाते हैं। तो ये इस टाइप के कुछ विंडो है, देखो all files will be deleted, ठीक है। तो और ओके किया तो ये बाय डिफॉल्ट अभी कैंसिल हो जा रहा है। अब मान लो ओके पे मैं यहाँ पे डिलीट वो कर देता हूँ, डिलीट का कोड डाल देता हूँ, डिलीट का कोड, तो वो आप डाल सकते हो, पर वो अभी नहीं डालो। मेरा मेन पर्पस इस वाली वीडियो के अंदर था कि डायलॉग कैसे दिखता है वो बताना, ठीक है। अब ये तो पॉजिटिव बटन है, एक और बटन लगाते हैं, ठीक है, builder dot set negative button. अब इसके अंदर आ, इसको मार दो, कैंसिल कर देता हूँ, कैंसिल बटन बनाता हूँ, ठीक है। और इसको भी मैं एक बार रन करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ गाइज रन हो गया। अब हमारे पास दो बटन आने चाहिए गाइज, तो जैसे मैंने क्लिक किया, ये देखो दो। तो जब भी यूजर से आप पूछोगे भाई उसको कुछ अलर्ट दोगे कि भाई हाँ आपका फाइल डिलीट हो जाएगा, ठीक है, तो कैंसिल करेगा तो कैंसिल, ठीक है, कोई बात नहीं। और अगर ओके करता है तो आप डिलीट करवा देना या कुछ अपना एक्टिविटी करवा देना, ठीक है। तो इस टाइप की चीज करो गाइस, है ना। और आप कमेंट करके बताओ कि कैसा लगा आपको ये ट्यूटोरियल। ये बेसिक था गाइस, इसके अंदर अच्छा एक चीज और, थोड़ा टाइटल भी बता देता हूँ, बिल्डर dot set title. अब मान लो मैं यहाँ दे देता हूँ वार्निंग। जैसे मान लो कोई बंदा अपना फाइल डिलीट कर रहा है, हम लोग एक फाइल मैनेजर बनाए हुए हैं, ठीक है, जहाँ पे फाइल वाइल अपने गैलरी टाइप में, गैलरी में जो होता है उस टाइप का। तो टाइटल दे देता हूँ मैं वार्निंग का। तो सबसे देखते हैं अब टाइटल देने के बाद हमारे डायलॉग में क्या चेंज आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे करा हमने, अब क्लिक करूंगा तो टाइटल भी आएगा हमारे पास, ओके भी आएगा और कैंसिल भी आएगा। तो वन टू थ्री रिफ्रेश किया, ठीक है, वन टू थ्री, चलो देखो अब ये आ गया वार्निंग, मतलब टाइटल आ रहा है, ठीक है। अच्छा गाइस, टाइटल हमने दे रखा था, यहाँ पे मैसेज डालना है, ठीक है, मैसेज, मैसेज डाल दिया हमने, मैसेज भी अलग आना चाहिए, ठीक है। देखो अब ये आ गया हमारे पास टाइटल भी और मैसेज भी, और ये बोला है डिलीट कर दे। तो इस तरह से आपने बहुत सारी एप्लीकेशन में देखा होगा कि इस तरह से आपके पास डायलॉग्स आएंगे और यूजर उस पर एक्टिविटी परफॉर्म करता है। तो आप भी जरूर इस चीज़ का यूज़ करो आप, है ना। और तब तक के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दो। Thank you.